हलो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको पांच सबसे अजीब और खतरनाक स्विमिंग पूल्स के बारे में बताने जा रहा हूँ लेकिन ये स्विमिंग पूल अजीब होने के साथ साथ इतने खतरनाक भी हैं कि इन में कहीं लोगों ने अपनी जान गवा दी है तो जीवन में कभी भी आपको इन स्विमिंग पूल में जाने का मोका मिले तो जाने की गलती भूल कर भी मत करना केच ओफ डेथ इसे मोत का पिंजरा भी कहा जाता है इसमें लोगों को एक शीशे के बकसे में बंद करके पानी में डाल दिया जाता है जिस पानी में एक भारी भरकम बड़ा सा मगरमच होता है और वहां का ट्रेनर आपके काँच के बॉक्स के चारो तरफ कुछ ना कुछ खाने को देता रहता है जिससे मगरमच आपके बॉक्स के काफी नज़्दी आ जाता है और इस तरह से आप मगरमच को पानी में इधर से उदर जाते हुए बड़े आसानी से देख सकते हैं इस स्वीमिंग पुल में आपको केवल 15 मिनट ही दिये जाते हैं क्विन्स बात दोस्तो यह स्वीमिंग पुल हवाई में इस्तित है लेकिन इस स्वीमिंग पूल का निर्मान किनही कारीगरों ने नहीं किया, बलकि इसका निर्मान किया है प्रकरती ने और यह चारों तरफ से बड़े-बड़े पत्थरों से गिरा हुआ है और इसे पूल-ओफ-डेथ के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि पास ही में समुद्र होने के कारण इनकी लहरों का भाव बहुत तेज होता है और इस प्राकर्तिक स्विमिंग पूल के साथ खेलने में कई लोगों ने अपनी जान भी गवा दी है विंटर स्विमिंग पूल स्विडन में फरवरी के महीने में एक चेंपिनशिप करवाई जाती है जिसमें लोगों के धेरे की परिक्षा ली जाती है इसके लिए वहाँ पर बरफ को काट कर एक स्विमिंग पूल बनाया जाता है जिसका पानी बहुत अधिक ठंडा होता है और उसमें कुछ लोग तेरते भी हैं और यह पानी इतना अधिक ठंडा होता है कि इसमें केवल 15 मिनिट तेरने से ही इनसान बेहोश हो जाता है और अगर एक घंडे के बीतर उसका इलाज नहीं करवाया गया तो उसकी जान भी जा सकती है इसलिए इस चैंपियनशिप को और्गनाईस करवाने वाले अपने साथ हमेशा एक मेडिकल इस्टाफ रखते हैं और पास ही में एक गरम पानी का स्विमिंग पुल भी होता है और इस स्विमिंग पुल में नहा कर पार्टिसिपेट करने वाले लोग अपने आपको तुरंत गरम कर लेते हैं सफारी पार्क पुल दोस्तों अगर आप प्राकर्तिक स्युमिंग पुल का लुप्त उठाना चाहते हो तो आपको यहाँ पर जरूर जाना चाहिए यहाँ पर आप पानी में तेरते हुए जंगल के अलग-अलग जानवरों को देख सकते हैं और अगर आपकी किस्मत अच्छी होगी तो आप हाती को बहुत नस्दीक से देख सकते हैं क्योंकि वो कभी-कभी प्यासे होने के कारण स्युमिंग पुल में पानी पीने के लिए आ जाते हैं लेकिन इन सभी के साथ साथ आपको कुछ खतरनाग जानरों से सावधान भी रहना होगा नहीं तो आपकी जान भी जा सकती है और लाश्ट में हैं इन्फिनिटिव पुल दोस्तो यह पुल बाकी सब पुलों से काफी अलग है क्योंकि यह पुल धर्ती पर नहीं बलकि लंडन की एक बहुत ही उची बिल्डिंग पर बना हुआ है और इस पुल से बाहर निकलने के लिए आपको सीडिया नहीं मिलेगी भलकि आपको पानी के और अंदर जाके बिल्डिंग के अंदर से ही निकलना होगा क्योंकि यह पुल एक बिल्डिंग के टॉप फ्लور पर है इसलिए वहाँ पर पानी के अलावा किसी और चीज के लिए जगए नहीं होगी और इस स्विमिंग पूल के चारो तरफ बेहती खुबसूरत रंगीन लाइटे भी लगाए गई है जो कि रात को अलग-अलग रंग बदलती रहती है और दोस्तो इसमें नहाते हुए पूरे शेहर को देखना किसी जन्नत के नजारे से कम नहीं है तो दोस्तो उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ मैं वापस लोट की आऊंगा एक और नई इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक आप मेरी इन वीडियो को देख सकते हैं